हेलो गाइस, आप देख रहे हैं SK11 EXPERT का यूट्यूब चैनल और आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो आपको CH-W vs AH-W के बीच में, यानी कि गाइस जो आपको Central Hinds women versus Auckland Hearts women के बीच में यहाँ पर वुमेन सुपर स्मैश T20 से जो आपको बारहवां मैच खिलाया था दिखेगा। इस मैच के बारे में गाइस हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। फुल प्रीव्यू गाइस आपको इस वीडियो में मिलने वाला है इस मैच के रिलेटेड, यानी कि इस मैच की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। बहुत बड़े गाइस चार चेंजेस हैं, ठीक है, जिनके बारे में मैं आपको बताऊँगा और मैच आपके लिए काफ़ी अच्छा बन सकता है इन्वेस्टमेंट के हिसाब से स्मॉल लीग में, ठीक है। तो आप वीडियो में बने रहिए गाइस, वीडियो को पूरा देखते रहिए। साथ में गाइस इस वीडियो में आप सभी के लिए तीस हज़ार का फ्री गिव अवे भी है कल के मैच में, तो उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। बाकी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिलेगी। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो आप सभी को मैं आप बता दूं, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करेगा इस, तो आपको कुछ नहीं करना है, अपने टेलीग्राम में जाना है, सर्च करना है simply at the rate S K eleven expert, आप कैपिटल लेटर में सर्च करिएगा। उसके बाद गाइस आपको हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, आप उसमें ज्वाइन कर लीजिएगा। अब चलिए गाइज इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दें। साथ में अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब चलिए गाइज मैच के एनालिसिस को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम सेंट्रल हिंड्स वुमेन का प्रोबेबल इलेवन डिस्कस करते हैं। तो गाइज इनकी टीम में ज़्यादा चेंजेस नहीं है, ठीक है, इनका सेम ही स्क्वाड अनाउंस हुआ है जो लास्ट मैच में हुआ था। तो मुझे इनके प्लेइंग इलेवन में कोई चेंजेस नहीं दिख रहा है। अगर बाई चांस होता है गाइस तो वो यही होगा कि टॉमिल्सन बाहर जाएगी और सुनिघम अंदर आएगी, लेकिन इसके भी मुझे चांसेस कम ही लग रहे हैं। और जो लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन खेला था वही मुझे खेलता दिख रहा है, ठीक है। तो इनके लिए गाइस नटालिया डॉट इनकी विकेट कीपर ओपनिंग करेंगी एक्टिनसन के साथ, वन डाउन वाटकिन आएंगी इनकी कैप्टन, टू डाउन पर एम क्रेग, थ्री डाउन पर आएगी के टॉमिल्सन, फोर डाउन पर आएगी हन्ना रोवे, ठीक है, फाइव डाउन पर आएगी रोजमेरी मेयर, ठीक है। और फिर यहाँ पर चार इनकी बॉलर है डेवनसायर, बार्लेट, ग्रीन और हैंसन, ठीक है। अब गाइज अगर आप स्टैट्स पर फोकस करेंगे तीनों मैचेस के तो नटालिया डॉट इस टीम की सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट बैटर है, लेकिन अभी तक फर्स्ट मैच में सैंतीस रन के बाद ये दो मैच में फ्लॉप हुई है, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं बोल सकता हूँ गाइज इस टीम की सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट प्लेयर यही है बैटिंग से, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। बाकी एक्टिनसन लास्ट मैच ओपन आई, अच्छा करके गई, थर्टी एट रन इन्होंने किए। साथ में अभी तक तीन ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर दो विकेट है। वाटकिन का देखेंगे तो सोलह और तेईस, दो, दो इनिंग डिसेंट आई है, लेकिन इनकी जो गाइस बॉलिंग है मेन ऑफ स्पिन वो अभी तक ज़्यादा अच्छी नहीं कर पाई है। बारह ओवर की बॉलिंग में मात्र एक विकेट अभी तक इनको तीन मैचेस में मिला है, ठीक है। बाकी एम क्रेग काफ़ी अच्छी प्लेयर है, सत्ताईस तेरह, दो decent inning, last match flop गई। टॉमिल्सन कुछ ज़्यादा खास नहीं, ठीक है, जीरो और बारह दो मैचेस में। हन्ना रो भी बहुत अच्छी रही है, तीस पचास, दो मैच की काफ़ी अच्छी इनिंग आई है। साथ में दस ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर चार विकेट भी है। रोजमेरी मेयर ये ज़्यादा इंप्रेस नहीं कर पाई है, काफ़ी अच्छी फास्ट बॉलर है, लेकिन एक ही विकेट मिला अभी तक दस ओवर की बॉलिंग में और बैटिंग में भी ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर पाई है। बाकी फ्लोरा डेवनसायर पाँच ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं, बैटिंग से कुछ खास नहीं। बार्लेट मात्र दो ओवर कोई विकेट नहीं। ग्रीन बहुत अच्छी बॉलिंग, ग्यारह ओवर की बॉलिंग में पाँच विकेट। हैंसन तीन ओवर की बॉलिंग में एक विकेट, ठीक है।
बाकी सुनी गम का भी आप देख सकते हैं, दो मैच का स्टैट्स कुछ खास नहीं है, ठीक है। अब गाइस हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप सेंट्रल हिंद वुमेन के हर एक प्लेयर का लास्ट सीजन का स्टैट्स देख सकते हैं। अगर आप लास्ट सीजन के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो इनकी टॉप रन स्कोरर क्रेग थी, लेकिन एवरेज वाइज सबसे अच्छी नटालिया डॉट थी, इसलिए मैंने बोला इस टीम के सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट बैटर यही है। बाकी वाटकिन डिसेंट थी, हन्ना रोबे डिसेंट थी, और विकेट्स में guys top wicket taker Mayer थी, लेकिन अभी तक उतना अच्छा नहीं कर पाई है। वाटकिन का परफॉर्मेंस ठीक था, ग्रीन का अच्छा था, ठीक है, और हन्ना रोबे का भी डिसेंट था, और हैंसन का भी गाइस डिसेंट ही था, ठीक है। तो मेरे हिसाब से गाइस जो इस टीम की जो कुछ प्लेयर्स हैं, जैसे कि नटालिया डॉड, वाटकिन, उसके अलावा हन्ना रोबे, ठीक है, ये तीन प्लेयर को अगर आप अपनी टीम में रखेंगे गाइस तो मेरे हिसाब से आपके लिए बेटर रहेगा। तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, ठीक है, और तीनों को अगर आप रख के चलेंगे अपनी टीम में तो आपके लिए अच्छा रह सकता है, ठीक है। बाकी गाइज हम दूसरी टीम पर आते हैं, यहाँ पर ऑकलैंड हार्ट्स वुमेन पर इनका प्रोबेबल इलेवन डिस्कस करते हैं। तो इनके टीम में गाइज बहुत बड़े बड़ी चेंज, बहुत बड़ी बड़ी चेंजेस हुए हैं, ठीक है। क्या क्या चेंजेस हैं वो मैं आपको बताता हूँ। इनकी तीन यंग प्लेयर्स, एक इनके ऑलराउंडर्स अन्ना ब्रॉनिंग, ठीक है, साथ में विकेट कीपर ईजी गेज और एक यहाँ पर मेन बॉलर फ्रैन जोनस, तीनों अंडर 19 वर्ल्ड कप में खेलने वाली है, तो तीनों जा चुकी है, तीनों इस मैच में अनअवेलेबल रहेगी, ठीक है। और इनकी बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर हॉली हडलस्टन की टीम में वापसी हुई है। और साथ में गाइज यहाँ पर आपको बैटिंग ऑर्डर में भी चेंजेस देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो मुझे जो लग रहा है यहाँ पर सच्ची सहरी के साथ लॉरेन डाउन इनकी कैप्टन ओपनिंग करती दिख सकती है। फाइनली केटी पार्किंस को वन डाउन पर खेलने का मौका मिलेगा। इस सीजन ये गाइज काफ़ी नीचे खेली है। टू डाउन बेला आर्मस्ट्रॉन्ग आ सकती है, थ्री डाउन पर हॉली हडलस्टोन, फोर डाउन पर अकेली, फाइव डाउन पर इनकी विकेट कीपर जो नई ऐड हुई है एलिजाबेथ बुचानम, ये आ सकती है। सिक्स डाउन पर एमी हकर, फिर यहाँ पर पेनफोल्ड, कैटोन और ब्राउडेन और टेम्पलेशन में से कोई एक खेलेगी, ठीक है। हो सकता है गाइस कैटोन, बाउडेन और टेम्पलेशन इन तीनों में से कोई दो प्लेयर खेलेगी, बाकी के नौ प्लेयर आपको 99% खेलती दिखनी चाहिए, ठीक है। बैटिंग ऑर्डर इनका कंफर्म नहीं है, इसमें चेंजेस हो सकते हैं। कंफर्म बैटिंग ऑर्डर कल आपको टेलीग्राम चैनल पर ही जानने को मिलेगा, ठीक है। अब अगर स्टैट्स पर आप फोकस करेंगे तो सहरी काफ़ी अच्छी रही है, सिक्सटी एट एंड फोर्टी रन की काफ़ी अच्छी पारी आई है, ठीक है। कंसिस्टेंट बैटर है इस टीम की। लॉरेन डाउन की एक forty four not out run की एक अच्छी पारी आई है। केटी पार्किंस को ज़्यादा नीचे नहीं मिल, मौका नहीं मिला था गाइस बैटिंग में क्योंकि काफ़ी नीचे आ रही थी, लेकिन इस मैच से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगी अगर ऊपर आती है तो, ठीक है। बाकी बेला आर्मस्ट्रॉन्ग की एक थर्टी थ्री not out की अच्छी पारी आई है, लेकिन बॉलिंग में अभी तक छह ओवर की बॉलिंग में इनको कोई विकेट नहीं मिला है। हडल स्टोन का फर्स्ट मैच रहेगा। केली ने एक सोलह रन की ठीक पारी खेली है, साथ में ग्यारह ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर तीन विकेट है। हकर ग्यारह ओवर की बॉलिंग में दो विकेट, पेनफॉल ग्यारह ओवर की बॉलिंग में एक विकेट, ठीक है। साथ में हकर यहाँ पर कुछ रन्स भी कर सकती है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं गाइस। अब यहाँ पर ऑकलैंड, ऑकलैंड हार्ट्स वुमेन के हर एक प्लेयर का लास्ट सीजन का स्टैट्स देख सकते हैं। यहाँ पर टॉप रन स्कोर इनकी केटी पार्किंस थी गाइस लास्ट सीजन की, ठीक है। तो आप इनका ध्यान रखिएगा, इस मैच में अगर टॉप ऑर्डर में खेलती है, जिसके खेलने के हाई चांस है, तो ये आपके लिए कमाल की डिफरेंशियल पिक बन सकती है। बाकी लॉरेन डाउन का भी एवरेज काफ़ी अच्छा था।
हॉली हेडलस्टोन अच्छा खेली थी, बाकी विकेट्स में कैली अच्छी थी, हडलस्टोन अच्छी थी, फ्रैन जोनस अवेलेबल नहीं है, ठीक है, और पेनफोल्ड का भी परफॉर्मेंस ठीक था गाइस, ठीक है। इस टीम से गाइस जो कुछ प्लेयर्स हैं जिनको अगर आप टीम में लेकर चलेंगे तो मेरे हिसाब से बेटर रहेगा, वो यहाँ पर है सहरी, लॉरेन डाउन, ठीक है। उसके अलावा गाइस यहाँ पर हडलस्टोन, कैली, ठीक है, ये चार प्लेयर को गाइस अगर आप अपनी टीम में लेकर जाएंगे तो मेरे हिसाब से आपके लिए बेटर रहेगा, ठीक है। ये चारों इंपॉर्टेंट रहेगी इस टीम के लिए, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी डेटा स्टैट्स आपको जानना था सब कुछ मैंने एकदम अच्छे से आपको डिटेल में बता दिया है। तो होपफुली गाइज वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए रेगुलर वीडियोस बनाने के लिए। साथ में आप वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और अगर गाइज आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी ड्रीम इलेवन की टीम डिस्कस कर लेते हैं। ड्रीम इलेवन की टीम डिस्कस करने से पहले गाइस मैं फटाफट से आपको गिव अवे के बारे में बता देता हूं। तो कल गाइस आपके लिए यहाँ पर ब्लू चिप एक बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन है जो कि नई है, इसका लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गाइस। अगर आप अभी तक साइन अप नहीं हुए तो जरूर उस लिंक पर क्लिक करके साइन अप कर लीजिएगा, ठीक है। तो ब्लू चिप एप्लीकेशन में गाइस इंडिया और श्रीलंका के टी ट्वेंटी मैच में आपके लिए तीस हज़ार का फ्री गिव अवे है जो कि सिर्फ मेरे यूजर के लिए रहेगा, जो गाइस हमारे promo code S K eleven expert को यूज करके यहाँ पर साइन अप करेगा और श्रीलंका और इंडिया वाला एक टी ट्वेंटी मैच में पंद्रह सौ का बेट लगाएगा, ठीक है। और वो बेट गाइस अगर वो जीतेगा, ठीक है, तो गाइस उसको यहाँ पर गिव अवे में एक हज़ार रुपये रियल कैश के रूप में उसके वॉलेट में मिल सकते हैं, ठीक है। तो बहुत कमाल का गिव अवे है गाइस, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप बेट लगा लीजिए इस मैच पर पंद्रह सौ का, ठीक है, ताकि अगर मान लीजिए आपका बेट यहाँ पर आप जीत जाते हैं आपका बेट, तो वो तो गाइस पैसे आपको मिलेंगे ही जिसके आपने बेट लगाए, साथ में एक्स्ट्रा में आपको गिव अवे के भी हज़ार रुपये मिलेंगे, ठीक है। तो काफ़ी कमाल का आपके लिए तीस हज़ार का फ्री गिव अवे है, तो आप लोग जरूर इसका एडवांटेज ले गाइस। बस एक बात का ध्यान रखिए, हमारे प्रोमो कोड को यूज करके जरूर साइन अप करें, तभी गाइस आप इस गिव अवे के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। बाकी जो विनर्स के नाम है वो मैं कल टेलीग्राम चैनल पर यहाँ पर पोस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो बहुत कमाल का मौका है आप सभी के लिए, आपको मिल जाएगा ब्लू चिप एप्लीकेशन का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप जरूर चेकआउट करिए गाइस, ठीक है। काफी कमाल का गिव अवे है, तो आप सभी लोग जरूर पार्टिसिपेट करिए, ठीक है। और ये मैं सिर्फ अपने मेंबर्स के लिए लेकर आया हूं, तो होपफुली गाइस आपको ये गिव अवे पसंद आएगी। बाकी गाइस अगर आपको डिटेल में ब्लू चिप एप्लीकेशन के बारे में जानना हो तो उसके रिलेटेड ऑलरेडी मैं वीडियो चैनल पर डाल चुका हूं, आप जाकर चैनल पर से चेकआउट कर सकते हैं। उसमें मैंने ब्लू चिप एप्लीकेशन के बारे में हर चीज़ बताया है गाइस, ठीक है। कितने कमाल के यहाँ पर फीचर्स हैं, कैसे साइन अप करना है, कैसे डिपॉजिट करना है, विड्रॉल आपको कितने दिन में मिलता है, सब कुछ मैंने बताया है, ठीक है। तो आप वो वीडियो चाहे तो जाकर हमारे चैनल से चेकआउट करके देख सकते हैं।
अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी टीम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन पर आएंगे। यहाँ पर आपको ज़्यादा नहीं सोचना है, एंड डॉट आपके लिए बेस्ट प्लेयर है नो डाउट, ठीक है, तो आप इनके साथ ही जाइए जो कि आपको ओपनिंग पर मिलेगी और काफ़ी कंसिस्टेंट प्लेयर है, ठीक है। बाकी गेज इस मैच में खेलेगी नहीं और यहाँ पर बुचानन खेलेगी तो लेकिन उनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रह सकता है और अगर ऊपर भी रहेगा फिर भी मैं रिकमेंड आपको नहीं करूँगा। यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन आपके लिए डॉट है, सिंपली आप उनके साथ जाइए। बाकी बैटर सेक्शन पर आते हैं गाइज, यहाँ पर केटी पार्किंस आपको सबसे ऊपर मिलेगी और इस मैच में गाइज इनके टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने के हाई चांसेस हैं, तो अगर ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग करती है गाइस तो कमाल की डिफरेंशियल पिक बनेगी, आप इनका ध्यान रखिएगा। बाकी अभी के लिए मैं लॉरेन डाउन, क्रेग और सहरी इन तीनों बैटर्स को अपनी टीम में जगह दे रहा हूँ। डाउन इस मैच में ओपनिंग कर सकती है, सहरी ओपनिंग पर है जो कि काफ़ी अच्छा खेल रही है, डाउन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बैटर है, इनके पास इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है। क्रेग लास्ट सीजन की टॉप रन स्कोरर और वैसे भी सेंट्रल हिंड्स वुमेन की काफ़ी अच्छी प्लेयर है, टू डाउन पर आपको मिल जाएगी, मेन बैटर है। तो इन तीनों बैटर को मैं ले रहा हूँ गाइस। टॉमिल्सन खेलती भी है, रिकमेंड नहीं करूंगा, कैटन को भी नहीं रिकमेंड करूंगा और कोई यहाँ पर किसी प्लेयर के खेलने के चांसेस ही नहीं है। बस अगर केटी पार्किंस टॉप ऑर्डर में खेलती है तो आपके लिए कमाल की डिफरेंशियल पिक बनेगी, आप डेफिनेटली इनको टीम में ले पाएंगे, ठीक है। अब ऑलराउंडर सेक्शन पर आते हैं गाइस, जहाँ पर हन्ना रोबे, जेसिका वाटकिन, ठीक है, ये दोनों प्लेयर तो मुझे चाहिए ही, जो कि मुझे चार चार ओवर की बॉलिंग के साथ वाटकिन वन डाउन बैटिंग, साथ में हन्ना रोवे थ्री से फोर डाउन बैटिंग करके देगी, ठीक है। तो इन दोनों प्लेयर को मैंने सबसे पहले ले लिया। फिर गाइज नेक्स्ट मुझे हडल स्टोन चाहिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है, इनके पास काफ़ी इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है गाइज, बहुत अच्छी एक्सपीरियंस फास्ट बॉलर है, हिटिंग करना भी जानती है। लास्ट सीजन का मैंने स्टैट्स दिखाया, बहुत इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर रहेगी गाइज टीम के लिए। आपके लिए सीवीसी की भी कमाल की ऑप्शन है, तो इनको भी आपको हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में लेना है। बाकी बेला आर्मस्ट्रॉन्ग एक अच्छी ऑलराउंडर है, डिसेंट आपको स्पिन करके दे देगी। अभी फ्रैन जोनास अवेलेबल नहीं है तो ज़्यादा बॉलिंग कर सकती है, तो आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकती है गाइस, साथ में थ्री डाउन पर बैटिंग भी करेगी, ठीक है। तो ये आपके लिए कमाल की डिफरेंशियल है बेला आर्मस्ट्रॉन्ग, आप इनका ध्यान रखिएगा। बाकी ब्रॉनिंग स्क्वाड में नहीं है, बार्लेट खेलती है भाई तो रिकमेंड नहीं करूंगा। डेबन सायर भी ज़्यादा बॉलिंग नहीं कर रही है तो इनको भी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, और नीचे से कोई प्लेयर है ही नहीं, ठीक है। बस आपके लिए एक आर्मस्ट्रॉन्ग है जो कि कमाल की डिफरेंशियल बन सकती है, आप इनका ध्यान रखिएगा। बाकी बॉलिंग सेक्शन पर आते हैं गाइस, जहाँ पर एटकिंसन आपको मिलेगी ओपनिंग पर। बॉलिंग ये बहुत कम ही कर रही, ना के बराबर ही, तो एज अ बैटर अगर आपको लेना हो तो आप ले सकते हैं, लेकिन मुझे ज़्यादा अच्छी बॉलर्स दिख रही है और तो मैं उन पर यहाँ पर उनको लेना चाहूँगा गाइस अपनी टीम में। यहाँ पर आपको सी ग्रीन मिलेगी जो कि विकेट टेकर है, काफ़ी अच्छी बॉलिंग करा रही है इस सीजन, तो आप इनको ले सकते हैं। कैली है जो कि ऑलराउंडर का रोल करेगी, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट्स देगी। पैनफोल्ड एक अच्छी फास्ट बॉलर है, रिसेंट में न्यूजीलैंड टीम के लिए खेल कर आ रही है, विकेट भले ही ज़्यादा ना मिला होगा इस, लेकिन अच्छी फास्ट बॉलर है, आपके लिए डिफरेंशियल बन सकती है। एटलीस्ट ग्रैंड लीग टीम में आप जरूर ट्राई कर सकते हैं। बाकी फ्रैन जोनास अवेलेबल नहीं है, ध्यान मत दीजिए। हकर डेथ बॉलर है, ये भी कमाल की डिफरेंशियल बन सकती है, साथ में सिक्स डाउन पर बैटिंग भी करेगी, तो आप इनका भी ध्यान रखिए। इनको भी अगर स्मॉल लीग टीम में नहीं ले पाते हैं तो ग्रैंड लीग टीम में जरूर लीजिए। बाकी रोजमेरी मेयर लास्ट सीजन की top wicket taker, New Zealand women के लिए भी इनके पास खेलने का एक्सपीरियंस है, बहुत अच्छी फास्ट बॉलर है, रन्स भी करेगी फाइव डाउन पर, कमाल की डिफरेंशियल है। मैं तो कह रहा हूँ गेम चेंजर पिक है गाइस, अभी तक भले ही परफॉर्मेंस ना आया हो लेकिन मेरे हिसाब से किसी भी मैच में ये गेम यहाँ पर चेंज कर सकती है, तो आप इनका भी ध्यान रखिएगा। मैं अभी के लिए गाइस ग्रीन को ले रहा हूँ, कैली को ले रहा हूँ और साथ में गाइज यहाँ पर ले रहा हूँ मेयर को।
अब हमें लास्ट प्लेयर लेना है, ऑप्शन हमारे पास तीन है। मॉली पेनफॉल जो रिसेंट में अभी न्यूजीलैंड वुमेन के लिए खेल कर आ रही है, आप इनको ले सकते हैं। हकर जो कि डेथ बॉलर है, आप इनको ले सकते हैं, या फिर गाइस एक ऑलराउंडर बेला आर्मस्ट्रॉन्ग, आप इनको ले सकते हैं। तो ये कुछ ऑप्शन है। मैं अभी के लिए ऑलराउंडर बेला आर्मस्ट्रॉन्ग के साथ हूँ। आप जो दो बॉलर हैं हकर और यहाँ पर पेनफॉल्ट, उनको भी कंसीडर कर सकते हैं अपनी टीम में, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी अगर आपको एक बैटर के साथ जाना हो तो आप एक्टिंसन के भी जा सकते हैं, साथ भी जा सकते हैं, वो भी सेफ आपके लिए ऑप्शन है। ये बनता है गाइस अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें सीवीसी की बेस्ट ऑप्शन की बात करूं तो सीवीसी के लिए आपके पास यहाँ पर जेस वाटकिन, हन्ना रोवे, होली हडलस्टोन, ये तीन प्लेयर मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट सीवीसी का ऑप्शन है। इन तीनों के अलावा एक कैली भी अच्छी है, आप इनको भी कंसीडर कर सकती है। तो ये चार ऑप्शन आपके लिए सबसे बेस्ट हैं गाइस सीवीसी के लिए, ठीक है। अगर आप मुझसे पूछेंगे तो यहाँ पर मेरी कैप्टनसी अभी के लिए यहाँ पर है हन्ना रोबी के साथ और वाइस कैप्टनसी हडलस्टोन के साथ। आप यहाँ पर चाहे तो रिवर्स भी कर सकते हैं सीवीसी, या फिर वाटकिन काफ़ी अच्छी है, वन डाउन पर आपको जो मिलेगी खेलते हुए, भले अभी तक परफॉर्मेंस उतना अच्छा ना आया हो लेकिन इनके पास भी इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है गाइस, तो ये भी आपके लिए अच्छी सीवीसी का ऑप्शन रहेगी। साथ में कैली भी आपके लिए एक डिफरेंशियल सीवीसी के ऑप्शन बन सकती है, ठीक है। तो ये बनता है गाइस अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस होने वाली है। फाइनल टीम अपडेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी और वही मैच डिसाइड करेगी गाइस। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा दूं, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेगा, ठीक है। साथ में आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन ब्लू चिप का भी लिंक मिलेगा, जिसमें जिसके बारे में ऑलरेडी मैंने बताया गाइस। कल इंडिया और श्रीलंका टी ट्वेंटी मैच में आपके लिए तीस हज़ार का फ्री गिव अवे है, तो उस एप्लीकेशन को भी गाइस आप जरूर डाउनलोड करें और साथ में साइन अप करें हमारे प्रोमो कोड को यूज करके, और जो गिव अवे है गाइस उसमें जरूर से जरूर पार्टिसिपेट करें, ठीक है। तो बस गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। होपफुली वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आपको पसंद आई होगी। आपको वीडियो कैसी लगी कॉमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलें। तो बहुत जल्द मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।